नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज का ये वीडियो मैं क्रूड ऑयल को लेके बनाने जा रहा हूँ। स्ट्रैटेजी मैजिक ट्रेड सिस्टम रहेगी। ये स्ट्रैटेजी के साथ आप क्रूड ऑयल को एनालाइज कर सकते हो 15 मिनट के बेस पे। किस प्रकार से ये इंडिकेटर पूरा वर्क करता है, कैसे बैकडेटेड कॉल्स आपको जनरेट होके मिले, वो सारे हम स्टडी करेंगे इस पूरे वीडियो में। सो आप सभी को मेरी रिक्वेस्ट रहेंगी, प्लीज़ आप वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें, ताकि जो भी डिटेल्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्रूड ऑयल को लेके वो सारी आपके समझ में आए। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक लास्ट कॉल जो जनरेट हुआ था, बाई का कॉल जनरेट हुआ था। तो ये स्ट्रैटेजी में जब भी कोई सिग्नल जनरेट होके मिलेंगे तो आपको एरोज दिखाई देंगे। ठीक है, बाई के लिए आपको ग्रीन कलर का एरो मिलता है, राइट, और सेल के लिए आपको रेड कलर का एरो जनरेट होता है। तो हमारा एंट्री पॉइंट कौन सा बनेगा? ठीक है, तो सबसे पहले एंट्री पॉइंट स्टडी करेंगे। तो जो भी एंट्री पॉइंट होता है आपका, सिग्नल के क्लोजिंग पे आपका एंट्री पॉइंट बनेगा। तो जहाँ पे भी जिस भी कैंडल पे कॉल जनरेट होता है, वहाँ जब एरो जनरेट होता है उसके कैंडल के क्लोजिंग पे हमें एंट्री लेनी है। लेकिन हम ओनली परफेक्ट कॉल में ट्रेड करेंगे, कोई भी फेक कॉल में ट्रेड नहीं करना है। तो परफेक्ट कॉल कौन सा बनेगा? तो परफेक्ट कॉल वो होता है जिस भी कैंडल के क्लोजिंग पे आपको सारे पैरामीटर्स वो कॉल के फेवर में मिलेंगे, वो कॉल परफेक्ट माना जाएगा। जैसे कि हम ये सेल कॉल को स्टडी करते हैं पहले, ठीक है। तो सेल कॉल आप देख सकते हो, ये सेल कॉल जनरेट हुआ था 6509 के रेट से। ठीक है, तो ये सेल के वक्त आपको देखना है नीचे वॉल्यूम आपका रेड होना चाहिए, सेलर्स के परसेंटेज ज़्यादा होने चाहिए बायर्स के कंपेरेटिव, ट्रेंड लाइन आपकी सेलिंग के साइड होनी चाहिए। तो ये तीन पैरामीटर्स जो भी कॉल फॉलो करता है उसको हम परफेक्ट कॉल मानेंगे। तो ये सेल कॉल परफेक्ट था, आप देख सकते हो इसकी एंट्री के बाद जो आपको टारगेट मिले फर्स्ट सेकंड थर्ड इजीली आपको अचीव हो गया। तो ये एक परफेक्ट कॉल था। उस हिसाब से अगर ये बाय कॉल हम देखें तो इसने भी आपको फर्स्ट सेकंड टारगेट दिया और अब भी मार्केट यहाँ पे लाइव चल रहा है, आप देख सकते हो। बाय आपका बना था 6497 के रेट से और यहाँ पे अभी मार्केट ऑलमोस्ट 50 पॉइंट्स के आसपास प्लस में चल रहा है, राइट। लेकिन ये कॉल को अगर आप स्टडी करें तो इसमें आप ट्रेड नहीं करोगे क्योंकि एक परफेक्ट कॉल नहीं माना जाएगा, वॉल्यूम आपका फेवर में नहीं था, राइट। तो ऐसे कॉल में आप ट्रेड मत करो, फोर्सफुली आपको ट्रेड नहीं करना है। तो आज के दिन में आपको ये एक फेक कॉल मिला जिसने आपको टारगेट ज़रूर दिए, लेकिन आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए ऐसे कॉल में। तो ये एक कॉल बना था सेल का, ये आया था 6:15 को आज के दिन में, आज है 24 अगस्त। ये एक perfect था, इसने आपको टारगेट दे दिए।
Hello, it's by call.
ठीक है, आपको अलर्ट्स भी देखने को मिलेंगे ये स्ट्रैटेजी में, बेहतरीन स्ट्रैटेजी है, क्रूड ऑयल के लिए आपको बेस्ट वे में गाइड करेगी। अब ये बाय कॉल चेक करते हैं, तो ये बाय कॉल भी आया था 2:15 को आज ही के डेट पे। ठीक है, तो बाय की एंट्री हुई थी 6525 के अराउंड और फर्स्ट सेकंड टारगेट इजीली इसमें आपको मिल गया। फर्स्ट टारगेट था 6539 का और सेकंड टारगेट 6553 का। तो इजीली इसमें भी आपको पॉइंट्स मिले और अराउंड 30 पॉइंट्स का आपका मूवमेंट इसमें आपको मिला ये मॉर्निंग, ये आफ्टरनून के ट्रेड में।
उसके पहले का कॉल, ये कॉल चेक करते, ये मॉर्निंग का आया था। मॉर्निंग आपको सेल कॉल जनरेट हुआ था 6486 के अराउंड और फर्स्ट टारगेट आपका था 6471 का। और यहाँ पे आप लो चेक कर सकते हो, यहाँ पे लो 6467 का ऑलमोस्ट यहाँ पे लग चुका था। तो इस तरह से मॉर्निंग का भी आपको परफेक्टली ट्रेड मिला था, जो फर्स्ट टारगेट आपको अचीव करवा दिया। उसके पहले दिन का भी कुछ एनालिसिस करते हैं। तो कल के मार्केट में ये एक बाय कॉल जनरेट हुआ था, इसमें भी आपको 3 टारगेट मिले, लेकिन ये एक फेक कॉल था, ट्रेड नहीं करना चाहिए ऐसे कॉल में। फिर एक सेल कॉल जनरेट हुआ था, ये भी एक परफेक्ट सेल कॉल था, वॉल्यूम आपके साथ था, ट्रेंड लाइन भी थी, सेलर्स मैक्सिमम थे, तो परफेक्टली आपको टारगेट दे गया।
Hello, it's sell call.
उसके बाद आपको बाय कॉल जनरेट हुआ था, लेकिन ये एक परफेक्ट कॉल नहीं था, नीचे वॉल्यूम नहीं है। टारगेट पहला था 6679 का और यहाँ पे आप देख सकते हो एग्जैक्टली 6679 का हाई लग चुका था, लेकिन इसमें भी आपको ट्रेड नहीं करना है, फोर्सफुली आपको फेक कॉल में नहीं एंट्री करना है, only perfect call में आप ट्रेड करो, आपको परफेक्टली प्रॉफिट पॉइंट्स बुक करने को मिलेंगे।
Hello, it's buy call.
ये सेल कॉल देख सकते हो, ये एक परफेक्ट कॉल था। ये सेल देख लीजिए, यहाँ पे 100% सेलर्स थे, वो नीचे वॉल्यूम आपका रेड था, ट्रेंड लाइन भी थी, तो परफेक्टली इसने आपको फर्स्ट सेकंड टारगेट दे दिया। ये मार्केट के क्लोजिंग के आसपास का ट्रेड था, 21 अगस्त का मैं दिखा रहा हूँ। तो 10:15 का ये कॉल था रात के, तो परफेक्टली ये टारगेट दे गया। ये एक फेक कॉल माना जाएगा, ऐसा में ट्रेड नहीं करना है, वॉल्यूम नहीं है नीचे, ठीक है। ये सेल कॉल चेक करो, तो ये कॉल भी आप अगर चेक करें तो नीचे वॉल्यूम यहाँ पे रेड साइड में था, ट्रेंड लाइन आपके फेवर में नहीं थी, लेकिन सेलर्स यहाँ पे मैक्सिमम थे। सो दो पैरामीटर्स आपके सेल के फेवर में थे, तो परफेक्टली इसने आपको टारगेट दिया, ठीक है। उसके पहले का बाय कॉल चेक करें तो यहाँ पे वॉल्यूम नहीं है साथ में, लेकिन इसने भी आपको टारगेट दिया। ये भी एक फेक कॉल है, नीचे वॉल्यूम नहीं है, आपको ट्रेड नहीं करना है, ठीक है।
Hello, it's sell call.
तो फेक कॉल में आपको वैसे Trade नहीं करना होता, ओनली परफेक्ट कॉल में आप ट्रेड करो तो ईजीली आपको पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये भी एक ट्रेड आप देखो तो इसमें भी आपको प्रॉफिट ज़रूर मिला, लेकिन ये एक परफेक्ट कॉल नहीं था, फिर भी आपको पॉइंट्स इसमें देखने को मिले, ठीक है। ये सेल कॉल चेक करो, ये एक परफेक्ट कॉल था, इसके बेस पे आप देख सकते हो इजीली आपको फर्स्ट सेकंड टारगेट मिल गया, ठीक है। यहाँ से मार्केट नीचे जाना स्टार्ट कर गया। तो ये स्ट्रैटेजी आप देख सकते हो, मैंने बैक डेटेड आपको 18 तक का पूरा सिनेरियो बताया कि जो भी स्ट्रैटेजी में buy sell signals generate होके मिले, किस प्रकार के सिग्नल्स थे और कैसे आपको परफेक्ट कॉल एग्जैक्टली टारगेट्स दे देता है।
Hello, it's buy call.
तो ये बेहतरीन स्ट्रैटेजी, आप इसके बेस पे इजीली प्रॉफिट कर सकते हो crude oil को लेके।
सो आप अगर इस सॉफ्टवेयर का डेमो सेशन लेना चाहते हो तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप करो। डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की लिंक आपको मिल जाएंगी, वहाँ जाके रजिस्टर कर सकते हो ताकि हमारा एग्जीक्यूटिव आपको कॉल करके क्रूड ऑयल का पूरा डिटेल डेमोस्ट्रेशन प्रोवाइड करवाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, bye.